NASA की Curiosity Rover जिसके हाली में ही 10 साल पुरे हुआ है Mars की सर्फेस पे और कितने दिनों तक चलेगा जानेंगे इस वीडियो में August 5 2012 को Curiosity Rover Mars की सर्फेस पे लेंड करता है इसकी लेंडिंग उस टाइम की सबसे डिफिकल लेंडिंग थी Human History की Mars पे का भी Habitable Environment हुआ करती थी या नहीं जानने के लिए इसमें कभी Most Advanced Instruments लगाए गए है Curiosity Rover ने Mars पे लेंडिंग के बाद से प्रित्वी पर 8 लाग से भी जादा फोटोस भीजी है ये Rover Mars पे 3000 से भी जादा सोल्स बिताने के बाद भी अपना काम किया जा रहा है वैसे तो इसके outer body में damages दिखाई देने लगे हैं लेकिन ये और कब तक survive करेगा जानने के लिए समझना पड़ेगा कि ये किस से चलता है Curiosity Rover यूज करता है Radio Isotop Power System को ये एक ऐसा बाद सिस्टम है जिसमें एक radioactive substance को लिया जाता है और उसे पैदा होने वाली heat को electricity में convert कर दिया जाता है नासर के experts की माने तो उन्होंने कहा है कि Curiosity Rover ने अपनी expected life span जो की at least one year थी उससे कई जदा अच्छा perform कर रहा है और अभी ये कब तक ऐसा चलता रहेगा ये बताना मुश्किल है